रेलिवे की ही तरह हमारा देश जल, थल, नब, तीनों मार्गों से काम कर रहा है। एक और खाली टेंकर्स को एरफोर्स के विमानों द्वारा ऑक्सिजन प्लांट तक पहुचाने का काम हो रहा है। दोसरी और नए oxygen plant बनाने का काम भी पूरा किया जा रहा है। साथ ही विदेशों से oxygen, oxygen concentrators और cryogenic tankers भी देश में लाए जा रहा हैं। इसलिए इसमें नेवी भी लगी, एरफोर्स भी लगी, आर्मी भी लगी और DRDO जैसी हमारी समस्ताय भी जूटी हैं। हमारे कितने ही वैज्यादियों इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स और technician भी यूद्धस्तर प्रकाम कर रहे हैं। इन सब के काम को जानने की, समझने की जिग्यासा सभी देश भास्यों के मन में है। इसलिए हमारे साथ हमारी एरफोर्स के ग्रूप कैप्टन पटनायग जी जूट रहे हैं। पटनाएक जी जहिन, सर जहिन, सर मैं गुर्प कैप्टन एके पटनाएक हूँ, वाई उसेना स्टेशन हिंडन से बात कर रहा हूँ पटनाएक जी, कोरोना से लड़ाई के दोरान, आप बहुत बड़ी जिम्मेबारी समाल रहे हैं, दुनिया भर में जाकर के टेंकर लाना, टेंकर यहां पहुचाना, मैं जानना चाहूँगा कि एक खौजी के नाते, एक अलग पकार का काम आपने किया है, मरने मारने के लिए दोड़ना होता है, आज आप जिन्द की बचाने के लिए दोड़ रहे हैं, कैसा अनुभा हो रहा है? सर, इस संकट के समय में हमारी देशवाशों को मदद कर सकते हैं, यह हमारे लिए बहुती सौभाग्या का काम है सर, और यह जो भी हमें मिशन्स मिले हैं, हम बखुबी से उसको निभा रहे हैं, हमारी ट्रेनिंग और सपोर्ट सर्विसेज जो हैं, हमारी पूरी मदद कर रह है वो बहुत ही हाई लेवल पर इसी की वज़े से हम continuous operations कर पा रहे हैं केप्टन आप इंडियनों जो जो प्रयास किये हैं और वो भी कम से कम समय में सब कुछ करना पढ़ा है उसमें अभी इन दिनों क्या रहा आपका सब पिछले एक महिने से हम continuously oxygen tankers और liquid oxygen containers domestic destination और international destination दोनों से उठा रहे हैं जब करीब 1660 से जादा air force कर चुकी है और 3000 से जादा घंटे हम उड़ चुके हैं करीब 160 international missions कर चुके हैं जिस वज़े से हम हर जगह से oxygen tankers जो पहले अगर domestic में 2-3 दिन लगते थे हम उसको 2-3 घंटे में एक जगह से दूसरी जगह 24 hours continuous round the clock operations करके फूरी air force इसमें लगी हुई है कि जितनी जल्दी हो सके हम जितने ज़्यादा tanker ला सके और देश की मदद कर सके तरह केप्टन आपको international में भी कहां कहां दोर भागना पुड़ा सर्शार्ट नोटिस में हमें Singapore, Dubai, Belgium, Germany और UK ये सब जगह पे different fleets of the Indian Air Force, IL-76, C-17 और बाकी सारे विमान गये थे C-130 जो बहुत ही short notice पर ये mission प्लान करके हमारी training और जोज की वज़े से हम timely missions को complete कर पाये सर्थ केप्टन आपने भी बहुत बड़ी जिम्मेवारी निभाई है तो मैं आपको भी बहुत बधाई देता हूँ सर्थ thank you so much सर्थ हम अपनी पूरी कोशिश में जी जान के साथ लगे हुए हैं और मेरी बेटी भी मेरे साथ है सर अधिती अरे वाँ नमस्ते मोदी जी नमस्ते बेटी नमस्ते अधिती आप कितने साल की है मैं बारा साल की हूँ और मैं क्लास एट में बढ़ती हूँ यह पिता जी बार जाते हैं इनिफॉर्म में रहते हैं उनके लिए मुसे बहुत प्राउड लगता है बहुत गर्ण महसूस होता है कि वह इतना सब महत्वपून काम कर रहे हैं जो सारे करोना पीडित लोग हैं उनकी मदद इस्ते सारे देशों से अक्सिजेन टैंकर्स ला रहे हैं रहे हैं यह लेकिन बेटी तो पापा को बहुत कि इतने सारे इंटिनाशनल फ्लाइट में जा रहे हैं और कंटेनर और टाइंकर उनके प्रोडक्शन प्लाइंट तक पहुंचा रहे हैं ताकि जो करोना पीरित लोग है उनको टाइमली ऑक्सिजन मिल सके और उनकी जान बचाने वाला काम तो गर गर में लोगों को पता चला ह है जब तुम्हारे फ्रेंड सरकल तुम्हारे साथ ही स्टूडन जानते होंगे तो तुम्हारे प्रतिवी बड़े आदर से देखते हों जो लोग हां मेरे सारे फ्रेंड भी बोलते हैं कि तुम्हारे पापा इत्ता जादा इंपोर्टेंट काम कर रहे हैं तुम्हें भी बह वो लोग भी डॉक्टर्स हैं वो लोग भी दिन रात काम कर रहे हैं और सारी आम फोर्सेज मेरे पापा के सारे स्कॉर्डन के अंकल सारी जो फोर्सेज हैं सब लोग सारी सेना बहुत काम कर रही है और मुझे यकीन हैं कि सब की कोशिशों के साथ हम लोग करोना से ये लड़ा और जब अधीती बोल रही है कि हम जरूर जितेंगे तो एक प्रकार से इश्वर की मानी बन जाती है। अच्छा अधीती अभी तो ऑनलाइन पढ़ती होगी। हाँ अभी तो हमारे सारे online classes चल रहे हैं और अभी हम लोग घर पे भी सारे full precautions ले रहे हैं और कहीं अगर बाहर जाना है तो फिर double mask पहन के और सब कुछ सारे precautions और personal hygiene maintain कर रहे हैं सब चीजों का ध्यान रख रहे हैं अच्छा पेटा तुम्हारी क्या hobbies है क्या पसंद है मेरी hobbies है कि मैं swimming और basketball करती हूं पर अभी तो थोड़ा बंद हो गया है और यह lockdown और करोना वायरुस के दौरान मैंने baking और cooking का बहुत जादा मुझे शौक है और मैं अभी सारे baking और cooking करके जब पापा इतना सारा काम करके आते है तो मैं उनके लिए cookies और cake बनाती हूं वाव वाव चलिए पेटा बहुत दिनों के बाद तुम्हें पापा के साथ समय बिताने का मोका मिलना है बहुत अच्छा लगा और कैप्टन आपको भी मैं बहुत बदाई दीता हूं लेकिन जब मैं कैप्टन को बदाई देता हूं